Guys, welcome to my channel the doctor's factory. आज ये वीडियो मैं किसी ख़ास मोटिव से बना रहा हूँ। पहले मैं बता देता हूँ, इस चैनल पे हम लोग neet की प्रिपरेशन करते हैं, neet की तैयारी करते हैं, उससे रिलेटेड biology के कंटेंट्स मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ, लाइक पी वाई क्यूज़ और क्वेश्चंस, नोट्स और वीडियो लेक्चर्स। तो जिन लोगों ने नहीं ज्वाइन करा है वो मेरा चैनल ज्वाइन कर ले ताकि आपका फ्यूचर, आपका neet बेटर हो सके। तो बात ये है कि नवंबर ख़त्म होने को है और तीन कैटेगरीज़ हमारे पास बनती हैं। एक वो बच्चे जिनने बहुत अच्छे से तैयारी, बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करी और उनका सिलेबस ख़त्म हो चुका है और वो बहुत अच्छे से अपने सिलेबस को लेके आगे बढ़ रहे हैं और प्रैक्टिस मोड में आ गए। कुछ ऐसे बच्चे हैं जो मे बी एक दो मंथ में, मे बी फरवरी तक अपना सिलेबस ख़त्म करके प्रैक्टिस मोड में वो भी आ जाएंगे। कुछ ऐसे बच्चे हैं जिनके साथ थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो बहुत सारे लोगों के मुझे मैसेजेस आ रहे थे कि इस पर कुछ बनाया जाए। तो प्रॉब्लम्स काफ़ी सारे तरीके के हैं, कुछ को मेमोराइज़ नहीं हो रहा है, कुछ बहुत जल्दी कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं, फोकस ख़राब हो रहा है, डिस्ट्रैक्शंस हो रहे हैं, ठीक है, मतलब वो ईज़िली स्टडी नहीं कर पा रहे। मेन मोटिव ये है वो ईज़िली स्टडी नहीं कर पा रहे, जिसकी वजह से उनको दिक्कत हो रही है काफ़ी सारा। उस चीज़ को दूर करने के लिए मैं थोड़ा सा इनोवेटिव टर्म्स में सोच रहा था, तो अब मैं लेके आ रहा हूँ आपके लिए biology Podcast. जैसे हम लोग आ, कुछ भी सॉन्ग सुनते हैं, लाइक स्पॉटिफाई वगैरह पे सुनते हैं या कोई भी प्लेटफॉर्म पे हम लोग सॉन्ग सुनते हैं, उससे बेटर ये होगा कि आप अपना टाइम वेस्ट ना करके, ठीक है, अपना टाइम वेस्ट ना करके Podcast जो आप सुनते हैं, ठीक है, या किसी का भी मोटिवेशन के लिए, मोटिवेशन बहुत ज़्यादा भी ज़रूरी नहीं है, ऐसा नहीं कि आप पाँच घंटे मोटिवेट ही होते रहें, ठीक है, मोटिवेट होकर कुछ करना भी तो होता है। इंसान अगर खाना बनाने के लिए चूल्हे पे खाना चढ़ाता है तो पूरा दिन उसको खाना ही नहीं बनाते रहना है, उसको उसको खाना भी तो है ना, उसको पूरा कंप्लीट भी तो करना होता है ना। तो उस मोटिव से biology Podcast में लेके आ रहा हूँ, वो पूरी एक सीरीज़ होगी जिसमें हम लोग पूरे neet को एक Podcast के टर्म्स में ढाल देंगे। तो उससे आप आ, कैसे यूटिलाइज़ कर पाएंगे, वो ऐसा होगा ना कि जब हम मान लो सोने जा रहे हैं या फिर खाली टाइम्स में हैं या या बाहर निकल गए घूमने के लिए, या एक ही चीज़ को जब आप बार बार सुनते हैं या बार बार करते हैं तो हमें वो याद हो जाता है। जैसे अगर आप बाइक चलाते हैं तो जिन लोगों ने बाइक चलाया होगा उनको पता होता है कि राइट हैंड साइड पे एक्सेलेरेटर होता है, ठीक है, या जो गियर होता है वो लेफ़्ट साइड पे होता है। तो उन्होंने कभी ये स्टडी थोड़ी किया, उन्होंने कभी ये चीज़ पढ़ा नहीं, किसी बुक में ये सब चीज़ें पढ़ाई नहीं जाती है, बट फिर भी आपको याद है, मतलब आपने प्रैक्टिस करा है, बार बार उस चीज़ को करा है, जिसकी वजह से आपको पूरा मेमोराइज हो चुका है। अब हम लोग सिलेबस ख़त्म कर रहे होते हैं, प्रैक्टिस टेस्ट दे रहे होते हैं, उस बीच में हम लोग ये पूरा नहीं कर पाते, मतलब इतना ज़्यादा ध्यान हम लोग नहीं दे पाते प्रैक्टिस को। तो biology Podcast, मेरे Podcast से आपको ये बेनिफिट होगा, पूरा चैप्टर पूरा का पूरा चैप्टर उस पर हम आपको रिवाइज़ करा देंगे। और एक सॉन्ग की तरह बस आपको ईयर प्लग्स लगाने हैं और उसको कंटिन्यू सुनते जाना है। एक बार, दो बार, तीन बार, जितनी बार आपका दिल करे, जितने बार में मेमोराइज हो जाए। देखो, हर तरह के बच्चे होते हैं, किसी को जल्दी समझ आ जाता है, किसी को लेट से समझ आता है। लेट से समझ आने वाले को आप बेवकूफ़ नहीं बोल सकते हैं, वो उसका मेंटल एबिलिटी ऐसा है, तो उसको ना बेवकूफ़ बोल सकते हैं ना गधा बोल सकते हैं। क्या पता वही निकल के आपको एम्स का रैंक ला के दे दे, ठीक है, तो कुछ भी हो सकता है। तो इस पॉडकास्ट में आपको बेसिकली सारे चैप्टर्स एकदम रिविजन के फॉर्म में मिलेंगे, कोई नोट्स नहीं उतारनी उससे, कोई नोट्स आपको नहीं लिखना है, कोई भी कॉपी में कुछ भी मेंशन नहीं करना है। बस अपने ईयरफोन्स, ईयर प्लग्स, हेडफोन्स, आप लोग अमीर लोग अगर हैं तो हेडफोन्स भी लगा सकते हैं। बाकी जैसे आपको सुविधा हो, जैसे आपको बेनिफिट्स रहे वैसे आप यूज़ करें और कंटिन्यू उसको सुने। एक बार में याद हो गया, दो बार में याद हो गया, तीन बार में याद हो गया, ठीक है, जैसे आपको मन करे। उससे आई अश्योर यू कि बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा। इस पर मैं बहुत दिन से काम कर रहा था, इसीलिए थोड़ा वीडियो बनाने में लेट हो गया, ठीक है। अब फाइनली एक तारीख से, एक दिसंबर से हम लोग इस पर काम स्टार्ट करेंगे और आपको आपका पॉडकास्ट मिल जाएगा। आपको बस मन लगा के पढ़ना है। इस बार हम लोगों को 2024 में फोड़ देना है, बाकी जो हेल्प होगी वो मैं आपको करते रहूँगा, ठीक है। इसके लिए आपको कोई टेंशन नहीं लेना है। इसके बाद एक और सरप्राइज़ होगा मेरी तरफ से, वो ये होगा कि मे बी कुछ टाइम बाद हम लोग शॉर्ट्स पे भी काम कर रहे हैं, ठीक है। तो biology के शॉर्ट्स भी हम लाएंगे, जो जिनको वो सुबह सुबह या कंटिन्यू इन इंस्टा स्क्रॉल करने की या इंस्टा रील्स और यूट्यूब शॉर्ट्स, वो होता है ना, काफ़ी मैग्नेटाइज्ड होता है। मतलब अगर आपने एक बार यूट्यूब खोल दिया तो जब तक आपके फ़ोन में 50% डाटा कंज्यूम्ड का मैसेज ना आए तब तक आप रुकेंगे नहीं, और जब तक आप रुकेंगे नहीं, ठीक है, तो आप आगे का कुछ कर नहीं पाएंगे। एक बार आएगा मैसेज कि 50% डाटा गया, फिर थोड़ी देर बाद मैसेज आएगा 90% गया, ठीक है। तो ये चीज़ें हो सकती है, ठीक है। इसके लिए हम लोग शॉर्ट्स ला रहे हैं कि ठीक है, आपको शॉर्ट्स देखना है, देखो, कोई दिक्कत नहीं, बट प्रोडक्टिव वे में देखो। होता क्या है, हमारे आंखों के सामने से अगर बार बार कोई चीज़ें जा रही होती है तो हम लोग ना उसको कैप्चर कर लेते हैं और मेमोराइज रख पाते हैं। ये सब सिर्फ तीन घंटे का खेल है, याद रखें, ये सब सिर्फ तीन घंटे का खेल है। जो बच्चे डिमोटिवेट हो रहे हैं उनसे मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा, आपको डिमोटिवेट होने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत लोगों का आ, सपना आप पे डिपेंड करता है, बहुत लोगों का उम्मीद आप पे डिपेंड करता है। वो आप पे इसलिए उम्मीद लगाए बैठे हैं बिकॉज़ उनको आप पे ट्रस्ट है। अगर अगर ऐसा होता कि उनको आप पे ट्रस्ट ही नहीं होता, वो उम्मीद ही नहीं करते, ठीक है, उम्मीद ही नहीं करते। आप किसी कार पे, किसी गाड़ी पे, किसी ऑटो पे तब बैठते हैं जब आपको पता होता है ये ड्राइवर ठीक है, ठीक है। अगर आपको पता हो कि ऐसे सांप की तरह चलाएगा या कहीं एक्सीडेंट कर देगा, या पहले आपने इसका स्टोरी सुन रखा है कि इसने किसी को ठोक दिया है या किसी की जान लिया, आप बैठेंगे ही नहीं, तो अगर आपसे रिज़ल्ट की उम्मीद की जा रही है तो इसका ये मतलब नहीं कि आपको प्रेशराइज़ किया जा रहा है, आपसे उनको उम्मीदें हैं, मतलब उनको ऐसा लगता है कि आप कर पाएंगे, ठीक है। दैट मीन्स आप कर सकते हैं, थोड़ा स्लो ही सही बट आप कर तो ले रहे हैं ना, आप कर ले रहे हैं। उसके लिए एकदम डिमोटिवेट नहीं होना है। थाली में जब कुछ खाने के लिए मिलता है तो एक ही बार में सारा थोड़ी जाएगा, थोड़ा थोड़ा पोर्शंस करके जाए। तो अपने आप को छोटे छोटे टास्क दें, थोड़ा छोटा छोटा सिलेबस की मेरे को एक हफ्ते में ये ये तीन चार पाँच चैप्टर जो भी आपके हिसाब से उसको ख़त्म करने, एक ही बार में पूरा ख़त्म करने की कोशिश ना करें, ठीक है। हम यही आपको अश्योर बोलेंगे, इस प्रोसेस से भी आपका neet आराम से हो जाएगा, ठीक है। इस प्रोसेस से भी आपका neet आराम से हो सकता है, उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके हम biology को सिंपल करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। ट्रस्ट मी, बहुत ज़्यादा टाइट स्केड्यूल है मेरा, बट फिर भी मैं इसमें टाइम निकाल के आपके लिए बहुत कुछ कर रहा हूँ, ठीक है। तो उसको ईजी बनाने के लिए कि आपको ज़रूरी नहीं है कि बारह घंटा पढ़ा जाए। पहले के लोगों का ध्यान था कि बारह घंटा अगर आप नहीं पढ़ते तो आपका neet नहीं होगा, बट ऐसा कुछ अब नहीं है। अब हार्ड स्टडीज़ नहीं, स्मार्ट स्टडीज़ का टाइम है, ठीक है। तो जो आपकी बुरी लतें हैं, शॉर्ट्स की लतें हैं या सॉन्ग्स की लतें, उनको कन्वर्ट करके हम प्रोडक्टिव वे में कुछ करना चाह रहे हैं। इसके अलावा मेरे वीडियो लेक्चर्स भी आने वाले हैं, उस पर भी हम काम कर रहे हैं ताकि वो आपको ईजिली सिंप्लीफाइड तौर पे समझ आए, क्योंकि biology फिफ्टी परसेंट है। कहा जाता है कि फिज़िक्स रैंक इम्प्रूव करता है, सही बात है, फिज़िक्स रैंक इम्प्रूव करता है, पर आएगा रैंक तब ना, पहले रैंक आएगी तब ना आप रैंक को इम्प्रूव करोगे। तो रैंक लाने के लिए तो आपको biology चाहिए, फिफ्टी परसेंट चाहिए। तीन सौ साठ अगर मार्क्स आ जाता है, उसमें अगर थ्री फिफ्टी भी आ जाता है या थ्री फोर्टी भी आ जाता है, तो उसके आगे फिज़िक्स और केमिस्ट्री मिला के हमारा अच्छा कॉलेज आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद मैं कुछ दिन में आपके लिए एक एम्स स्पेशल वीडियो लाने जा रहा हूँ। जिन लोगों को ऐसा लगता है कि एम्स में कितना कट ऑफ होना चाहिए या इस साल कितना कट ऑफ गया है या क्या मार्क्स लाएंगे तो हमें एम्स मिल जाएगा, ठीक है, एग्जैक्ट मतलब एक प्रॉपर न्यूमेरिकल वैल्यू हमें बता दिया जाए, उस पर भी एक बहुत ही सटीक वीडियो मैं बनाने वाला हूँ। अभी उस पर थोड़ा इन्वेस्टिगेशन जारी है, चीर फाड़ जारी है, मतलब बिना जांच पड़ताल के हम आपको कुछ भी नहीं बता सकते ना, तो बट वो सरप्राइज़ होगा आपके लिए। आपने सोचा नहीं होगा कि इस कट ऑफ पे भी एम्स में सिलेक्शन हो सकता है। मैं हूँ, मैं आपको पूरी तरीके से सपोर्ट करूँगा, काउंसलिंग तक हम आपके साथ रहेंगे। उसके बाद आप हमें दो लड्डू या दो मिठाई कुरियर कर सकते हैं या आके खिला सकते हैं, ठीक है। बस हम ये जो भी कुछ कर रहे हैं आपके रिजल्ट्स के लिए कर रहे हैं, ताकि आपका रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा बेटर हो, बहुत ही ज़्यादा बेटर हो, ठीक है। तो बहुत जल्द एक तारीख से आपका Podcast स्टार्ट हो जाएगा, उसमें ए टू जेड पॉइंट्स होंगे। याद रखना, Podcast को स्किप नहीं करना, ठीक है, Podcast को स्किप नहीं करना। ये कोई सॉन्ग नहीं है जिसमें हम आपसे व्यूज़ मांगेंगे कि हमको व्यूज़ दे दो, लाइक्स दे दो। तुमको अच्छा लगे तुम लाइक करना, नहीं अच्छा लगे डिसलाइक कर देना, ब्लॉक कर दो। अगर अगर इतना घटिया लगे ब्लॉक कर दो, कोई दिक्कत नहीं है मेरे को, ठीक है। बट अगर मैं एक का भी हेल्प कर पाया तो मेरे को लगेगा कि मैंने बहुत अच्छा काम किया, सक्सेसफुल काम किया, ठीक है। तो बस।
आ, कोशिश ये करना है कि उसको पूरा स्टार्टिंग से एंडिंग तक सुनना, ठीक है। सुनने में क्या है, वो आप रात को भी सुन सकते हो, ठीक है, वो बहुत अच्छे से आपको समझ आ जाएगा, एक दो दिन में नहीं। देखो अभी जिन लोगों को नुकसान हो रहा है, जिनका हैबिट ख़राब हो गया या मान लो जिनको समझ नहीं आ रहा, एक दिन में तो इतना डैमेज हुआ नहीं, काफ़ी टाइम डैमेज हुआ है, तो दवा चलने में भी तो टाइम टाइम लगेगा ना। एक दो दिन में तुम्हारा तुरंत थोड़ा ठीक हो जाए, ऐसा थोड़े कि घोले घोल के पिलाए और ख़त्म बीमारी, ऐसा नहीं होता है। उसको समय दीजिए, एक आध मंथ या एक आध हफ्ता एटलीस्ट दीजिए, आपको रिजल्ट दिखेगा, ठीक है। क्योंकि इस बार क्वेश्चंस कंप्लीटली एनसीईआरटी से आएगा, तो उस पॉडकास्ट में पूरा एनसीईआरटी कवर करना है विथ एग्जाम्पल्स, ठीक है। अब एग्जाम डायग्राम उसमें हम नहीं बता सकते, बट उसके लिए मेरा वीडियो लेक्चर्स आएगा, नहीं होगा तो हम शॉर्ट्स में आपको बता देंगे, ठीक है। एक कंप्लीट वीडियो लेक्चर की सीरीज़ आने वाली है, ठीक है। तो उस पर हम लोग काम कर रहे हैं, तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बस उसको स्किप ना करें, ठीक है। आपके लिए बना है वो, आप बढ़िया से सुने और ज़ीरो लेवल से हम लोग स्टार्ट करेंगे। जिस बच्चे को ऐसा लगता है कि मेरे को कुछ नहीं आता, कोई बात नहीं, हम ऐसा मान लेंगे कि आपको कुछ नहीं आता है और एकदम ज़ीरो लेवल से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। वो भी एक बेस्ट चीज़ होगा, वो भी एक्चुअली में एक बेस्ट चीज़ होगा। और ठीक ही है, अगर आप हमें ब्लैंक पेज देंगे तो हम आप उसके ऊपर कुछ लिख सकते हैं। अगर आप ऑलरेडी हमको भरा हुआ पेज दोगे तो हम कहाँ से कुछ लेंगे। आपको अगर ऑलरेडी काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स मिक्स होंगे तो हम कैसे कर पाएंगे, ठीक है। तो आपका अब biology एकदम परफेक्ट होने वाला है। आप याद रख लो कि यही ये वीडियो देख लिया आपने, आपके एक आध लाख रैंक बढ़ गए, ठीक है। जो आपके एक आध लाख रैंक ख़राब थे वो अब अच्छे हो गए, ठीक है। इतना देख लिया आपने, मतलब आप में करेज है कि आप कुछ अच्छा करना चाह रहे हो, वो बहुत बड़ी चीज़ है, वो एक्चुअली में बहुत बड़ी चीज़ है। उस पर हम लोग अब काम करेंगे। तो आपसे बस इतनी ही गुजारिश है कि इतना टाइम वेट किया आपने, बस दो चार दिन और वेट कर लो और आपका काम शुरू हो जाएगा। और जिन लोगों ने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, ठीक है, वो इसको ज्वाइन कर ले ताकि आपका neet बहुत ही अच्छा जाए। हम लोग पूरी कोशिश कर रहे हैं आपका neet एकदम बेस्ट जाएगा। आपके जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उनको प्रोडक्टिव वे में सॉल्व करने की पूरी कोशिश की है मैंने, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और जो लोग नीडी हैं, जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, आपके फ्रेंड्स होते हैं जिनके दिमाग में थोड़ा सा डिमोटिवेशन आ जाता है या वो खुद को आ, सोचने लगते हैं कि वो ये नहीं कर पाएंगे, उनको ये सब चीज़ें ज़रूरी हैं, ठीक है। तो आप उनको शेयर करें, ठीक है। और हम लोग बहुत जल्दी स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए अगर आप नए हैं तो आप चैनल सब्सक्राइब करें, ठीक है। और अगर मेरा काम अच्छा लगता है, पिछले वीडियोस को भी आप जाके देख सकते हैं, अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो आप मोटिवेट करने के लिए लाइक्स कर सकते हैं, अपने कमेंट्स दे के बता सकते हैं कि मुझे और क्या इम्प्रूव करना चाहिए, ठीक है। देखो मेरे हिसाब से पढ़ाई थोड़ा सा ईजी है, बट उसका तरीका लोगों को नहीं पता, इस कारण से वो उसको हार्ड लगता है। तो आप अगर तरीका सीख जाएंगे तो आपको भी वो आसान ही लगेगा, ठीक है। मैं यही नहीं कहता हूँ कि एक दिन में चेंज हो जाएगा, बट एक दिन ज़रूर चेंज हो जाएगा और आपको वाइट कोट में देखने का सपना मेरा भी है, ठीक है। तो जिन जिन का इस बार वाइट कोट मिलेगा वो मुझे फ़ोटोज़ ज़रूर भेजेंगे, या अगर पॉसिबल हो पाया तो आप हमसे आके ज़रूर मिलेंगे, हम आपसे डेफिनेटली मिलेंगे, ठीक है। तो कोशिश करें कि आपको वाइट कोट में हम ज़रूर लेके आएँ। और जितनी भी फीमेल, अ, देख रही हैं इस वीडियो को, याद रखना लहंगे से पहले वाइट कोट पहनना है, ये चीज़ हमेशा याद रखें। सोसाइटी को कोसने से बेटर है आप खुद को थोड़ा सा चेंज करें और चेंज करके मेहनत करके अपना लाइफ खुद से बनाएं। कोई आपके लिए कुछ नहीं करने वाला है, किसी से उम्मीद नहीं रखना, बट आप अपना लाइफ चेंज कर सकते हैं। तो याद रखें लहंगे से पहले वाइट कोट पहनना है, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।